नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का द बुक्स क्लब में स्वागत है। मित्रों, आज हम राष्ट्रीय प्रतीक एवं चिन्ह से रिलेटेड 30 वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं आपके एग्जाम के लिए। तो कोशिश ये करेंगे कि इन क्वेश्चनों को बहुत अच्छे तरीके से समझकर आपको याद करा दिया जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। और जो मित्र नए हैं, अगर उनको वीडियो पसंद आएगा तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन को दबाना नहीं भूलेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है, जिसकी लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात क्या है? तीन अनुपात दो। भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है, जिसकी लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात क्या है? तीन अनुपात दो है। तिरंगा के बीच में एक चक्र है जिसका रंग नीला है तथा जिसमें तीलियां कितनी है? चौबीस हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। राष्ट्रीय ध्वज के निर्माता थे कौन? Pingali Venkayya. Very very important है क्वेश्चन। राष्ट्रीय ध्वज के निर्माता कौन थे? पिंगली वेंकैया। ध्वज का प्रारूप संविधान निर्मात्री सभा द्वारा को अपनाया गया था। कब? 22 जुलाई 1947 को। ध्वज का प्रारूप संविधान निर्मात्री सभा द्वारा कब अपनाया गया था? 22 जुलाई 1947 को। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि आम लोगों ससम्मान तिरंगा फहराने की अनुमति प्रदान की गई। आम लोगों को ससम्मान ससम्मान तिरंगा फहराने की अनुमति प्रदान की गई कब? 26 जनवरी 2002 को। नेक्स्ट, भारत के झंडा गीत विजयी विश्व तिरंगा प्यारा की रचना किसने की? श्री श्यामलाल गुप्त पार्षद ने। भारत के झंडा गीत विजयी विश्व तिरंगा प्यारा की रचना किसने की? श्री श्यामलाल गुप्त पार्षद ने। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। संघ संवत पर आधारित भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर को कब अपनाया गया? तो 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। वेरी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। शक संवत पर आधारित भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर को कब अपनाया गया? 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। राष्ट्रीय कैलेंडर का प्रथम माह चैत तथा अंतिम माह होता है कौन सा? फागुन। राष्ट्रीय कैलेंडर का प्रथम माह चैत तथा अंतिम माह कौन सा होता है? फागुन। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला है, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है जो सारनाथ स्थित सिंह स्तंभ में अंकित है, तो वो है अशोक चक्र। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है जो सारनाथ स्थित सिंह स्तंभ में अंकित है, वो है अशोक चक्र।
भारत सरकार ने राष्ट्रीय चिन्ह को अपनाया था कब? 26 जनवरी 1950 को। भारत सरकार ने राष्ट्रीय चिन्ह को कब अपनाया था? 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला है, राष्ट्रीय चिन्ह में देवनागरी लिपि में लिखा सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो मुंडक उपनिषद से लिया गया है। राष्ट्रीय चिन्ह में देवनागरी लिपि में लिखा सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो मुंडक उपनिषद से लिया गया है। राष्ट्रीय चिन्ह के मूल स्तंभ में सिंह के कितने हैं? चार हैं। राष्ट्रीय चिन्ह के मूल स्तंभ में सिंह हैं कितने? चार। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। रविंद्रनाथ टैगोर रचित जन गण मन को संविधान सभा ने भारत का राष्ट्रगान कब स्वीकार किया था? तो 24 जनवरी 1950 को। रविंद्रनाथ टैगोर रचित जन गण मन को संविधान सभा ने भारत का राष्ट्रगान कब स्वीकार किया था? 24 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट, राष्ट्रगान का सर्वप्रथम को कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन अध्यक्ष पंडित बिशन नारायण दत्त में गाया गया था। कब? राष्ट्रगान को सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। राष्ट्रगान को सर्वप्रथम कब गाया गया था? तो 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। राष्ट्रगान को ने सर्वप्रथम जनवरी 1912 में तत्वबोधिनी पत्रिका में भारत भाग्य विधाता शीर्षक से प्रकाशित किया था। किसने? रविंद्रनाथ टैगोर ने। राष्ट्रगान को रविंद्रनाथ टैगोर ने सर्वप्रथम जनवरी 1912 में तत्वबोधिनी पत्रिका में भारत भाग्य विधाता शीर्षक से प्रकाशित किया था। राष्ट्रगान राष्ट्रगान को गाने में कितने सेकंड लगते हैं? तो बावन सेकंड। राष्ट्र गाने में कितने सेकंड लगते हैं? बावन सेकंड। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। बांग्ला साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी वंदे मातरम को संविधान सभा ने कब राष्ट्रगीत के रूप में स्वीकार किया? तो 24 जनवरी 1950 को। बांग्ला साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी रचित वंदे मातरम को संविधान सभा ने 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गीत स्वीकार किया था। राष्ट्रीय गीत का प्रथम प्रकाशन अठारह में बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास किसमें हुआ था? आनंद मठ में। राष्ट्रगीत का प्रथम प्रकाशन अठारह में बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास में हुआ था। कौन सा उपन्यास था? आनंद मठ था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
राष्ट्रीय गीत को सर्वप्रथम अठारह सौ छियानवे में कांग्रेस के अध्यक्ष रहीमतुल्ला शाहनी में गाया कोलकाता अधिवेशन में। राष्ट्रीय गीत को सर्वप्रथम अठारह सौ छियानवे में कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। राष्ट्रीय गीत के प्रथम गायक थे जिनकी, जिसकी धुन जिसकी धुन साधुनाथ भट्टाचार्य ने बनाई। तो ये थे पंडित ओमकारनाथ ठाकुर। राष्ट्रगीत के प्रथम गायक थे जिसकी धुन जादूनाथ जादूनाथ भट्टाचार्य ने बनाई। तो पंडित ओमकारनाथ ठाकुर राष्ट्रगीत के प्रथम गायक थे पंडित ओमकारनाथ ठाकुर। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। राष्ट्रगीत का अंग्रेजी अनुवाद किया किसने? अरविंद घोष ने किया था। राष्ट्रगीत का अंग्रेजी अनुवाद किसने किया था? अरविंद घोष ने किया था। राष्ट्रगीत गाने में सेकंड कितने लगते हैं? तो पैंसठ सेकंड लगते हैं। राष्ट्रगीत गाने में सेकंड कितने लगते हैं? पैंसठ। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। संसद के अधिवेशन का प्रारंभ होता है किससे? जनगणमन अधिनायक से। यानी राष्ट्रीय जो हमारा राष्ट्रगान है जनगणमन अधिनायक, वो संसद के अधिवेशन का जो प्रारंभ है जनगणमन से होता है। राष्ट्रीय पुष्प है हमारा कौन? कमल। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। राष्ट्रीय पुष्प कौन है हमारा? कमल। राष्ट्रीय पशु है बाघ। राष्ट्रीय पशु कौन सा है हमारा? बाघ। राष्ट्रीय फल है हमारा आम। राष्ट्रीय फल क्या है हमारा? आम है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। राष्ट्रीय वृक्ष है हमारा बरगद। राष्ट्रीय वृक्ष है हमारा बरगद। राष्ट्रगीत का उर्दू अनुवाद किसने किया था? तो आरिफ मोहम्मद खान ने। राष्ट्रगीत का उर्दू अनुवाद किसने किया था? आरिफ मोहम्मद खान ने। नेक्स्ट अगला, संसद के अधिवेशन समापन से होता है क्या? वंदे मातरम। संसद के अधिवेशन का जो समापन होता है तब क्या होता है? वंदे मातरम। और जब शुरुआत होती है तो जनगणमन। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन है? तो डॉल्फिन है। तो मित्रों ये तीस वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, इनको एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं। जिन मित्रों ने अभी तक the books club YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर लें और रिवीजन के बाद वीडियो को अपने कम से कम दस मित्रों को जरूर शेयर करिएगा। तो चलिए रिवीजन कर लेते हैं एक बार। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? हमारा पहला क्वेश्चन था, भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है जिसकी लंबाई तथा चौड़ाई क्या है? तो तीन अनुपात दो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। तिरंगे, तिरंगा के बीच में एक चक्र है जिसका रंग नीला है तथा जिसमें तीलियां कितनी हैं? चौबीस हैं। राष्ट्रीय ध्वज के निर्माता कौन थे? राष्ट्रीय ध्वज के निर्माता थे पिंगली वेंकैया।
नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, ध्वज का प्रारूप संविधान निर्मात्री सभा द्वारा कब अपनाया गया था? तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। आम लोग जिन्हें ससम्मान तिरंगा फहराने की अनुमति प्रदान की गई थी तो 26 जनवरी 2002 को। नेक्स्ट अगला, भारत के झंडा गीत विजयी विश्व तिरंगा प्यारा की रचना किसने की थी? तो श्री श्यामलाल गुप्त पार्षद ने की थी। संघ संवत पर आधारित भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर को कब अपनाया गया? तो 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। नेक्स्ट अगला, राष्ट्रीय कैलेंडर का प्रथम माह चैत, तो अंतिम माह कौन सा है? तो फागुन है। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह जो सारनाथ स्थित सिंह स्तंभ में अंकित है वो क्या है? अशोक चक्र। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत सरकार ने राष्ट्रीय चिन्ह को कब अपनाया था? तो 26 जनवरी 1950 को। राष्ट्रीय चिन्ह में देवनागरी लिपि में लिखा सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया था? तो ये मुंडक उपनिषद से लिया गया था। नेक्स्ट अगला, राष्ट्रीय चिन्ह के मूल स्तंभ में सिंह है कितने? चार। रविंद्रनाथ टैगोर रचित जनगण मन को संविधान सभा ने भारत का राष्ट्रगान स्वीकार कब किया था? तो 24 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट अगला, राष्ट्रगान को सर्वप्रथम कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था कब? 27 दिसंबर 1911 को। राष्ट्रगान ने सर्वप्रथम जनवरी 1912 में तत्वबोधिनी पत्रिका में भारत भाग विधाता शीर्षक से प्रकाशित किया। किसने? रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। नेक्स्ट अगला, राष्ट्रगान गाने में सेकंड लगते हैं कितने? बावन सेकंड लगते हैं। बंग, बंग, बांग्ला साहित्यकार बंकिम चंद्र चटर्जी बंदी, वंदे मातरम को संविधान सभा ने राष्ट्रगीत सब कब स्वीकार किया? 24 जनवरी 1950 को। दोनों को, जनगण मन, राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत दोनों को। राष्ट्रगीत को प्रथम प्रकाशन अठारह सौ बयासी में बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास में हुआ था। वो कौन सा उपन्यास था? आनंद मठ था। राष्ट्रीय गीत को सर्वप्रथम अठारह सौ छियानवे में कांग्रेस के गाया गया था। कहां पर? कोलकाता अधिवेशन में। नेक्स्ट अगला, राष्ट्रगीत के प्रथम गायक थे जिनकी धुन जादूनाथ भट्टाचार्य ने बनाई, तो पंडित ओमकारनाथ ठाकुर। राष्ट्रगीत का अंग्रेजी अनुवाद किसने किया? तो अरविंद घोष ने किया। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, राष्ट्रगीत गाने में सेकंड लगते हैं कितने? पैंसठ सेकंड लगते हैं और राष्ट्रगान में बावन सेकंड।
संसद के अधिवेशन का प्रारंभ किससे होता है? तो जनगण मन से होता है। राष्ट्रीय पुष्प कौन है हमारा? तो राष्ट्रीय पुष्प है हमारा कमल। राष्ट्रीय पशु कौन है हमारा? तो बाघ है। राष्ट्रीय फल कौन सा है हमारा? तो राष्ट्रीय फल है हमारा आम। राष्ट्रीय वृक्ष कौन है हमारा? तो बरगद। राष्ट्रीय गीत का उर्दू अनुवाद किसने किया? तो उर्दू अनुवाद किया आरिफ मोहम्मद खान ने। संसद के अधिवेशन समाप्त पर क्या गाया जाता है? वंदे मातरम। नेक्स्ट, अगला, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? तो वो है डॉल्फिन। मित्रों, इसकी पीडीएफ अगर आप चाहते हैं तो हमारे जो है टेलीग्राम नॉलेज द पावर से सर्च करके वहां से इसकी जो है पीडीएफ भी आप प्राप्त कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।